स्वागत है आप सबका हमारे इस YouTube channel my help Shivam में। दोस्तों, छत्रपति साहू जी महाराज यूनिवर्सिटी कानपुर, काफ़ी सारे लोग पूछ रहे थे कि admit card कब से डाउनलोड होंगे, तो बिल्कुल admit card download होना चालू हो चुका है private छात्रों के लिए भी। तो admit card आ चुके हैं, 2022 आ गए हैं। कैसे download करना है पूरी जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि 12 मई से आप सभी लोगों के एग्जाम है, तो आप private का, खास करके private वाले छात्र अपना admit card कैसे download करेंगे और रेगुलर वालों को उनका, उनके कॉलेज में admit card मिलेगा तो private के लिए कैसे download करना है पूरी जानकारी इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलते हैं सीधा क्रोम ब्राउज़र पर, वहीं पर आपको वेबसाइट ओपन करके बताते हैं कैसे आपको download करना है। आपको आ जाना है सिंपली कोई भी गूगल क्रोम ब्राउज़र पर। उसके बाद यहाँ पर आपको कानपुर यूनिवर्सिटी सर्च कर लेना, csjmu.ac.in आपको सर्च करना है। तो यहाँ पर मैं टाइप कर देता हूँ। ऊपर आप वेबसाइट देख सकते हैं, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। जैसे ही इस वेबसाइट को आप ओपन करेंगे तो आपके सामने इस तरह का विंडो आ जाएगा। तो आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं कि admit card of private single subject back paper, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पर आपके सामने ये ओपन हो जाएगा। थो-, थोड़ा सा आपको वेट करना है। वेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ है तो यहाँ पर आपको एग्जाम टाइप सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आप private एग्जाम सेलेक्ट करेंगे, सिंगल सब्जेक्ट आपका जो भी है वो सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद रजिस्ट्रेशन नंबर, आप जो फॉर्म भरे थे private में उसमें आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और ट्रांजैक्शन नंबर आपको दो, उसी में दोनों रजिस्ट्रेशन और ट्रांजैक्शन नंबर आपको उसी दोनों उसी फॉर्म में मिल जाएगा। जो आपने फॉर्म को भरा था, जो भी private फॉर्म आपने भरा था वो, वो फॉर्म को आपको देखना है, उसी में आपका दोनों नंबर ट्रांजैक्शन नंबर आपको मिल जाएगा, रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। तो इस तरीके से उसके बाद ये फिल करने के बाद आपको सर्च के ऑप्शन पर क्लिक करना है और आपका जो admit card है वो आपके सामने download होकर आ जाएगा। किसी भी जनसेवा केंद्र में जाकर आप उसको प्रिंट करा सकते हैं। तो इस तरीके से आप आसानी से admit card को download कर सकते हैं। यहाँ पर मेरे स्टूडेंट का, किसी भी स्टूडेंट का रजिस्ट्रेशन नंबर और ट्रांजैक्शन नंबर नहीं है, नहीं तो यहाँ पर मैं आपको लाइव करके दिखाता। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।